किसान बाई नमस्कार आप देख रहे हैं हमारा पशुदन मेरे नामे संदीप सींग आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक बहुत शांदार गिहू काटने की मशीन जिसको बोला जाता है पावर रिपर बाइंडर रिपर का मतलब होता है गिहू को काटना और बाइंडर का मतलब होता है साथ में उनकी बंडल बनाना यानि की रिपर बाइंडर इसको कहा जाता है यह जो मशीन है वो आते हैं हमारी ग्रिन लेंड कंपनी की तरफ से यानि की ग्रिन लेंड रिपर इसको बोला जाता है इसमें डोरी लगाई जाती हैंने कि धागा लगाया जाता है जिससे कि आपके जो गेहूं हैं उनका बंडल भी साथ में बनाती जाती हैं दोस्तो मार्केट में कहीं सारी बड़ी बड़ी मशिने अवेलेबल होती हैं गेहूं काटने के लिए परन्तु वो इतने जादा कारगर साबित नहीं हुई क्योंकि अगर हम हार्वेश्टर से गेहूं कटवाते हैं तो उसमें हमारा जो गेहूं का भूसा है वो सभी का सभी भूसा नश्ट हो जाता है यानि कि कोई सी काम का भूसा नहीं रहता और हमारे पश्यों के लिए बहुत ज़्यादा हमें भूसे की किल्लत देखनी पड़ती हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही शांदार गेहूं काटने की मशिन जो की आपके गेहूं तो काटेगी साथे साथ में आपकी तमाम तरह की जो फसले होती हैं और बिल्कुर नीचे से काटते हैं आने कि दो इंचे उपर से आपकी फसल को काटेगी जो की जिसे हम मजदूर से गेहूं कटवाते हैं तो उस हिसाब से फसल काटेगी और इससे आप एक रोजगार के रूप में भी अपना सकते हैं अने कि अगर यह मजद तो आप इससे रोजगार भी कर सकते हैं अने कि सीजन में शिजनाई चलाएं तो आप डेली से 4-5,000 रुपे की इनकम भी कर सकते हैं आप खाटे तो आप आराम से इससे इनकम कर पाएंगे और इसकी अगर मैं कारेशमत है की बात करूँ तो ये मशिन एक घंटे में लगबग एक बीगा गिहूं आराम से काड़ देती हैं कोई भी इसमें आपको प्रोब्लम देखने को नहीं मिलेगी और अगर इस मशिन के अगर टेकनिकल जानकारी की हम बात करें तो इसमें फोर स्टोक एर कूल इंजन दिया गया है दस एच्पी का जोकी डिजल इंजन है डिजल ऑपरेटेड इंजन इसमें दिया गया है दस एच्पी का और एक ड्रयावर के बैठने के लिए भी एक शांदा चांदार तरी केसिस में लगाया गया है अभी इसमें अलग-अलग तरे की मशीने आती हैं जो कि आपने पहले देखा वह रिपर वाइंडर थी और यह तेक्टर से आगे लगने कि यह फ्रन्ट ओप ट्रेक्टर इसको लगाया जाता है तो अलग-अलग कंपणी की मशीने बना जैसे आपकी गेंगे उसको अंदर लेकी जाएगी और पूरा चांदार मोडल आपके लिए कंपनी ने तयार किया है और यह देखें आप टेक्टर के आगे जो मशीन लगती हैं वह इस प्रकार से कार्य करती हैं यह अगर आप टेक्टर वाली लेना चाहते हैं तो वह भी ल लेना चाहें तो वह भी आप ले सकते हैं आपको सभी तरह की मशीन इसमें उपलब्द करवा दी जाएगी कॉंटेक्ट नंबर आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा और साथ आपको इस्क्रीन पे भी कॉंटेक्ट नंबर दिख रहे होंगे जो कि आप कर सकते हैं और बहुत शांदार मशीने अगर आप गेहूं कटना चाहते हैं या फिर आप व्योसाई करना चाहते हैं तो आप इससे बहुत आराम से कर पाएंगे अब आपको मैं आगे यह तो आपने देखा रिपर बाइंडर वो ट्रेक्टरों फंटर यानिकी ट्रेक्टर के आगे लगने व कि आप बड़ी अगर फसले आपके पास है यानिकी जुआर हैं मक्का हैं यह देखे आप कितने सपाई से काटती हैं बिल्कुल भी इसमें आपको जंजत नहीं रहेगा किसी प्रकार काती यह देखो कितनी आसानी से इस मशीने फूरी की पूरी जो फसल हैं उसको काटा हैं और एक तरफ गिराया हैं बिल्कुल लाइन से जो कि अगर आप मजदूर हैं तो उसके मजदूर से आप उठवा सकते हैं फिर आप भी खुद भी उठा सकते हैं इसमें कोई जादा प्रोब्लम नहीं होगी यह देखें आप मेरे इसाफ से बहुत ही जादा अच्छे से अग आपका भूसा बिल्कुल नहीं बचता है और आपके पश्यों के लिए आपको फिर से चारा खजरिने की जरुरत होती हैं इस मसिंसे अगर आप गहुं काटेंगे तो आपको सारे के सारे गहुं जैसे की मजदूर काटते हैं सेम उसी तरीके से आपके गहुं काटेंगे और आपको कोई इसमें प्रोबिलम नहीं होगी अगर आपको इसका धागा खरीद रहें तो वह भी आपको इसी कंपणी के दौरा आवेलेबल करवाये जाएगा साथ साथ तमाम सरे की जिसके गेर हैं वह भी आपको कंपणी में मिल जाएंगे तो उम्मेद हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा जानकारी आपको अच्छी लेगी होगी और आगे भी देखें आप मुझे मेरे इसाब से बहुत शांदार रिपर है अगर आप फरीदना चाहते हैं गहों काटने की मशिन तो आप फरीद सकते हैं बिल्कुली आसानी से आप इसके दोरा काम कर